Hello students, next हम डिस्कस करेंगे example number 16। A man 2 metre tall walks at the rate of one is to two by three metre per second, ठीक है। स्ट्रीट लाइट विच इज इतने, uh, five one by three above the ground, ठीक है। एक स्ट्रीट लाइट है, five one by three metre उसकी हाइट दे दी। एक मैन है, 2 मीटर उसकी हाइट दे दी, वो उसके करीब चल रहा है, ठीक है। तो ये भी एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री पर ही बेस है। आ, इसको हम x मान लेते हैं, इसको हम y मान लेते हैं, ठीक है। इतनी दूरी वो तय कर चुका है और इतनी वो और करेगा डिस्टेंस कवर, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब देखो जो गिवन कंडीशन है वो क्या है, a man 2 metre tall walks at the rate this towards the street. तो यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है ना, dy upon D T, ये है one is to two by three metre per second. Three one ज़ा three, four five by three metre भी लिख सकता हूं मैं इसको, समझे यहां तक, ठीक है। टावर का जो डिस्टेंस है five is to one by three है, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, और ये ऐसे करके लिख लेना। At what rate is the tip of his shadow moving, ठीक है। तो शेडो का डिस्टेंस जो है वो किस रेट पर चेंज होगा, यानी dx upon dt आपको फाइंड करना है फर्स्टली, ठीक है। ये टिप हो गया शेडो का ना। At what rate is the length of his shadow changing when this from the base of light, अगर बेस ऑफ डिस्टेंस ये हो तो कितना चेंज होगा ये बताना है आपको, है ना। चलिए, तो अब आपको एक ट्राइंगल दिख रहा होगा, ये ए बी सी डी और ई। अब अपन ने यहाँ पर एक सिमिलर ट्राइंगल का कंसेप्ट पढ़ा था क्लास टेंथ के अंदर, याद हो आपको। तो अगर किसी ट्राइंगल के अंदर एक एरिया और एक दूसरा एरिया, मतलब कि दो एरिया अगर कॉमन हो तो डबल ए प्रॉपर्टी से दोनों ट्राइंगल सिमिलर हो जाते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ in triangle A B B A C लिख लो, triangle B A C similar होंगे ट्राइंगल डी ए ई के by the property double A rule. समझ में आया कुछ? बिल्कुल सर, आ तो गया है, है ना। तो ये एंगल ये एंगल डबल ए से रूल से क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे। अगर ये सिमिलर होते हैं तो हमें पता है इनकी साइड्स के रेशियोज भी इक्वल होंगे। तो पहली साइड का रेशियो इधर से ए सी उठाया और इधर से पूरा ए ई उठाया, इधर से बी सी उठाया और इधर से डी ई उठाया, C P corresponding pair of similar triangle. ऐसा कर सकते हैं अपन, बिल्कुल कर सकते हैं। अब इन दोनों की जगह साइड पुट कर दो, ए सी की जगह एक्स और ए ई की जगह एक्स प्लस वाई। आ जाओ, ए सी की जगह एक्स और इसकी जगह एक्स प्लस वाई।
इधर टू हो जाएगा, बी सी की जगह तो टू हो जाएगा, और इस खंबे की हाइट फाइव वन बाय थ्री है तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और वन सिक्सटीन बाय थ्री, ये ऊपर चला जाएगा, two multiply three upon sixteen, two eight ज़ा तो थ्री बाय एट आ गया। फाइनली मेरी इक्वेशन ये बन गई है। यहां तक समझ में आ गया क्या? अब इस इक्वेशन पे थोड़ा सा ध्यान दो आप। अब मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो या तो आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो सबको, तो ये एट एक्स हो जाएगा, तो इसको एक सिमिलरली एक इक्वेशंस में चेंज कर सकते हैं हम, like eight x equals to three x plus three y, इसको इधर भेज दो, five x equals to three y. अब आप यहाँ पर बोथ साइड का कर लो differentiate, both side differentiate with respect to t. तो फाइव कांस्टेंट है x का d x upon d t, three constant है dy upon D T के। अब देखो अपने पास किसकी वैल्यू है इन दोनों में से, dy upon D T की वैल्यू है फाइव अपॉन थ्री, इसकी वैल्यू नहीं है। dy upon D T की वैल्यू क्या है, फाइव अपॉन थ्री पुट कर दो यहाँ, थ्री से थ्री चला गया, फाइव से फाइव चला गया, तो dx upon D T का वैल्यू कितना हो गया, वन मीटर पर सेकेंड। अब देखना मैं नेक्स्ट स्लाइड पे लिखता हूँ इसको, dx upon dt की वैल्यू आ गई वन मीटर पर सेकेंड। अब ध्यान दो अपने डायग्राम पर वापस से, ये आई है मेरे पास वन सेकेंड, ठीक है। फर्स्ट थिंग मेरी बात सुनना, क्या कहा मैंने, at what rate is the tip of his shadow moving, किस रेट से वो मूव करेगी, तो वन मीटर से मूव करेगी, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग सुनना, at what rate is the length of his shadow changing when this metre from the base, ठीक है। अब एक्चुअल में ये बोलना चाह रहा है यहाँ से ये कि ये जो लेंथ ऑफ शैडो है वो किस हिसाब से चेंज होगा, जो लेंथ ऑफ शैडो है वो किस हिसाब से चेंज होगा ये आपको बताना है, ठीक है। तो उसको बताने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, at what rate is the length of shadow changing, तो ये पूरी लेंथ ऑफ शैडो ही तो है एक तरह, मतलब x प्लस वाई ही तो है। तो अगर मैं x प्लस वाई को ऐड कर देता हूँ, अगर मैं x प्लस वाई को ऐड कर देता हूँ और फिर इसका डिफ्रेंशिएशन निकालता हूँ, तो देखना क्या बनेगा। कंप्लीट uh, जो लेंथ होगी ना, complete rate of change of shadow x plus y का क्या करना है मुझे, डिफरेंशिएशन करना है with respect to d t. X का तो dx upon D T और इसका dy upon D T. अब dx की वैल्यू अभी भी वन निकाली है और dy की वैल्यू Five upon three, three plus five eight upon three metre per second. इस ये हो जाएगी कंप्लीट रेट, इसको हम मिक्स फ्रैक्शन में भी लिख सकते हैं यहाँ पर। बट अब एक चीज इंपॉर्टेंट है, आप थोड़ी सी ध्यान देना यहाँ पर। मैं ये कह रहा हूँ आपसे, अगर इसको मिक्स फ्रैक्शन में लिखते हैं तो ऐसे लिखेंगे थ्री टू ज़ा सिक्स और फिर ये टू बाय थ्री। ये पूछ क्या रहा था, ये पूछ रहा था आपसे at what rate the tip of his shadow moving, at what rate is the length of his shadow changing when this from the base. अब कहने का मतलब ये है कि जो ये हाइट है, मतलब ये जो रेट ऑफ चेंज है वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, इस रेट से कम होता जा रहा है। देखो डायग्राम देखो, ये थी आपके पास शेडो, है ना, तो ये शेडो धीरे धीरे क्या होती जा रही है, यहाँ पहुँचती जा रही है। तो किस रेट से शेडो मूव कर रही है, वन मीटर पर सेकंड के हिसाब से मूव कर रही है, है ना। और मैं कंप्लीटली अगर इसको जस्टिफाई करूँ, जब ये यहाँ पर एकदम एग्जैक्टली पास में पहुँच जाएगा तो उसकी शेडो एकदम खत्म हो जाएगी, एकदम इसकी शेडो क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। तो यहाँ पर ही मूव कर रहा है किससे, नेगेटिव से। तो मैं लिखूँगा यहाँ पर hence rate of change, rate of change of shadow is decreasing minus one metre per second. Answer आपका वही रहेगा, मतलब मैं एक्स प्लस वाई को जोड़ के भी निकालूँगा, बट एक्चुअल में डिक्रीमेंट तो मतलब जो रहेगा वो माइनस वन से डिक्रीज होता रहेगा, ठीक है। Complete example sixteen.